नमस्कार दोस्तों, pm meena tech channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको विंडोज़ 11 वॉलपेपर की कंप्लीट सेटिंग बताने वाला हूं। जैसे किसी एक पिक्चर को वॉलपेपर के रूप में कैसे सेट करें, सॉलिड कलर कैसे सेट करें और बहुत सारी पिक्चर का स्लाइड शो कैसे सेट करें। वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी आपसे एक रिक्वेस्ट, यदि आप pm meena tech channel पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करके पर्सनलाइज पर क्लिक कर देना है, या फिर आप यहाँ विंडोज़ के आइकन पर क्लिक करेंगे, सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे, उसके बाद में पर्सनलाइजेशन इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में आपको थीम्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में वॉलपेपर की कंप्लीट सेटिंग आपके सामने आ जाएगी। यहाँ करंट थीम के अंदर आप देखेंगे तो पहले से कुछ थीम दी गई है, इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, ये चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये चेंज हो गया है। उसके बाद में इनमें से आपको कोई पसंद नहीं आता है, आप और थीम डाउनलोड करना चाहते हैं तो ब्राउज थीम पर क्लिक करेंगे, आपके सामने बहुत सारी थीम आ जाएगी। आप देख सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो उस पर क्लिक करेंगे। जैसे मैं इसको सेट करना चाहता हूं तो इस पर क्लिक करता हूं। उसके बाद में गेट पर क्लिक करते हैं। ये कुछ ही समय में डाउनलोड हो जाएगी, तो इसको डाउनलोड होने देते हैं। डाउनलोड होने के बाद ओपन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यह थीम यहाँ पर ऐड हो गई है। अब इसको लागू करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, ये सेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये थीम सेट हो गया है। उसके बाद में ऊपर की तरफ आप बैकग्राउंड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने और भी ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ सबसे पहले पिक्चर सेलेक्ट रहता है, यहाँ से आप पिक्चर को सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप किसी एक पिक्चर को सेट करना चाहते हैं तो इसके दो तरीके हैं। या तो आप उस पिक्चर पर राइट क्लिक करेंगे, फिर सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड इस पर क्लिक कर देंगे, ये पिक्चर वॉलपेपर के रूप में सेट हो जाएगा। इसके अलावा आप ब्राउज फोटो ऑप्शन पर क्लिक करके भी किसी फोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये फिर से सेट हो गया है। तो अब हमने पिक्चर की सेटिंग करना सीख लिया है। अब यहाँ पर क्लिक करेंगे और सॉलिड कलर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कई कलर आ जाएंगे। आप जो भी कलर वॉलपेपर के रूप में सेट करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये सेट हो गया है। इस प्रकार से आप कलर को वॉलपेपर के रूप में सेट कर सकते हैं।
फिर से यहाँ पर क्लिक करेंगे और अब की बार हम स्लाइड शो इसको सेलेक्ट करेंगे। स्लाइड शो का ऑप्शन बहुत ही मज़ेदार है। अब क्या होगा, माइक्रोसॉफ्ट आपको हर एक मिनट में एक नई पिक्चर दिखाएगा। हर एक मिनट में यहाँ पर ऑटोमेटिक पिक्चर चेंज होता रहेगा। आपको ऐसी ऐसी सीनरी देखने को मिलेगी जिसको आपने कभी ज़िंदगी में देखा भी नहीं होगा। लेकिन आप अपने मनपसंद का स्लाइड शो लगाना चाहते हैं तो आप ब्राउज पे क्लिक करेंगे। ब्राउज पे क्लिक करने से पहले आप जिस जिस फोटो को स्लाइड शो में लगाना चाहते हैं उसको किसी एक फोल्डर में ऐड कर लेंगे। तो मैंने पहले से ही कुछ फ़ोटो ऐड कर लिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये वॉलपेपर के नाम से मैंने एक फोल्डर बना के रखा है, इसके अंदर मैंने कुछ फ़ोटो को ऐड किया है। अब इन फोटो को वॉलपेपर के रूप में लगाने के लिए ब्राउज पे क्लिक करेंगे और फिर उस फोल्डर को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं चूज this folder, यहाँ पर कोई एक पिक्चर सेलेक्ट नहीं होगा, यहाँ पर पूरा फोल्डर ही सेलेक्ट होगा। उसके बाद में फोल्डर पर क्लिक करके चूज this folder पर क्लिक करते हैं। उसके बाद में इस फोल्डर में जितने भी फोटो है वह हर एक मिनट पर चेंज होता रहेगा। यहाँ टाइम दिया गया है एक मिनट, दस मिनट, तीस मिनट, एक घंटा, छः घंटा और एक डेज। तो आप देख सकते हैं एक मिनट के बाद में ये पिक्चर चेंज हो गया है। इस प्रकार से जो भी हमने पिक्चर ऐड की है उस फोल्डर के अंदर वह सभी हर एक मिनट पर चेंज होता रहेगा। इस प्रकार से आप विंडोज़ 11 पीसी पे वॉलपेपर की सेटिंग कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।